वो जीतन राम मांझी जिसे Nitish Kumar ने मुख्यमंत्री बना दिया था, वो बार बार Nitish Kumar के खिलाफ बगावती सुर अपना रहे हैं। बार बार Nitish Kumar को लेकर के जीतन राम मांझी का दुख झलक जा रहा है और बार बार इस बात का जिक्र जीतन राम मांझी कहीं ना कहीं कर दे रहे हैं कि कैसे Nitish Kumar ने उनकी पार्टी को अपनी पार्टी में विलय करने के लिए कह दिया था और जब जीतन राम मांझी इस बात के लिए राजी नहीं हुए थे तो उनके बेटे को मंत्रालय से बाहर कर दिया गया था, उनको सरकार से बाहर कर दिया गया था। उसके साथ ही जीतन राम मांझी जब से लोकसभा चुनाव जीत करके सदन में गए हैं और जब से केंद्रीय मंत्री बने हैं, बार-बार वो नरेंद्र Modi के प्रति कृतज्ञता जाहिर करते हैं और बार-बार इस बात को बोलते हैं कि नरेंद्र Modi ने अपने विजन का मंत्रालय हमको दिया है। और अब इसके पीछे की वजह क्या है वो लगभग लगभग सामने आ गई है। जीतन राम मांझी ये सब बातें क्यों कह रहे हैं, जीतन राम मांझी का दुख जो है क्यों खत्म नहीं हो रहा है Nitish Kumar को लेकर के, और क्यों बार-बार वो Modi जी का समर्थन करते दिखाई देते हैं, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। वो जीतन राम मांझी जो बार-बार इस बात को लेकर के दुहाई देते हैं, बार-बार Nitish Kumar पर निशाना साधते हैं कि Nitish Kumar जब राजद गठबंधन के साथ सरकार में थे और जब जीतन राम मांझी उनके साथ थे, उनके सहयोगी दल की भूमिका में थे, तब जीतन राम मांझी पर Nitish Kumar ने इस बात का प्रेशर बनाया था कि वो अपनी पार्टी का विलय जनता दल यूनाइटेड में कर दें। और इस बात का जिक्र जीतन राम मांझी हर बार करते हैं। अभी हाल ही में जीतन राम मांझी जो है एक दिन पहले इमामगंज पहुंचे थे और इमामगंज के गांधी मैदान में एक सभा को संबोधित कर रहे थे और उस सभा को संबोधित करते हुए जीतन राम मांझी का दर्द एक बार फिर से छलका। एक बार फिर से उन्होंने Nitish Kumar का जिक्र किया और Nitish Kumar का नाम लेते हुए उन्होंने कहा कि Nitish Kumar ने हमारी पार्टी को विलय करने का प्रेशर बना रहे थे, लेकिन हमने कहा कि जाति सिर्फ दो ही होती है, एक गरीब और एक अमीर, और हम या अर्थात हिंदुस्तान आवाम मोर्चा जो है वो गरीबों की पार्टी है और इस कारण से हमने Nitish Kumar के पार्टी के साथ अपनी पार्टी का विलय नहीं किया। उसके बाद जीतन राम मांझी कहते हैं कि पहले हमारे बे-, मेरा बेटा जो था वो Nitish Kumar की सरकार में एक मंत्रालय का मंत्री था, लेकिन जब से हम नि-, Modi जी के साथ गए हैं, जब से हमारी सरकार बनी है, उसको तीन-तीन विभाग मिल गया है। अब आप इस बात को समझिए, जीतन राम मांझी का दर्द पहले भी इस बात को लेकर के जाहिर हो चुका है कि संतोष सुमन जो उनके बेटे हैं, उनका मंत्रालय कैसे Nitish Kumar की सरकार से छीन लिया गया था।
उनको मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ गया था। और अब जीतन राम मांझी इस बात के प्रति आभार जता रहे हैं कि नरेंद्र Modi के साथ जाते ही उनके बेटे को एक नहीं बल्कि तीन तीन मंत्रालय दे दिया गया। अब आगे क्या कहते हैं जीतन राम मांझी, ये समझिए। वो कहते हैं कि लोकसभा चुनाव में हमको मौका दिया गया, एक सीट हमको मिली और मेरा बेटा जो है संतोष सुमन वो एमएलसी है, छह साल के लिए है और इस कारण से हमने सोचा कि हम ही अपना बलिदान देते हैं, हम ही इसमें अपना भाग्य आजमाते हैं, अपना सर ओखली में देते हैं। लेकिन जब हम चुनाव लड़ रहे थे गया से तो नरेंद्र Modi यहाँ आए और नरेंद्र Modi ने कहा कि यहाँ जीतन राम मांझी नहीं लड़ रहे हैं, यहाँ हम खुद लड़ रहे हैं और इस कारण से आप लोगों ने हमको जिता दिया। और फिर केंद्र में गए, उसके बाद वो हुआ जिसको हमने सोचा भी नहीं था कभी। कहते हैं जीतन राम मांझी कि नरेंद्र Modi की कैबिनेट में हमको मंत्री बना दिया गया और हमको दिया गया नरेंद्र Modi का पसंदीदा मंत्रालय, कि नरेंद्र Modi के विजन का मंत्रालय एमएसएमई हमको दिया गया। और इसके बाद हमको शायद इस बात का यकीन नहीं हो रहा था कि ये कैसा मंत्रालय दे दिया गया है। हम अपना पोर्टफोलियो वापस करने जा रहे थे और जैसे ही नरेंद्र Modi के पास पहुंचे, जैसे ही उनसे कुछ बोलते, उससे पहले ही नरेंद्र Modi ने हमको बोला कि मांझी जी, हमने आपको अपने विजन का, अपने सपनों का मंत्रालय दिया है। और उसके बाद जीतन राम मांझी बताते हैं कि कैसे जब से हम केंद्रीय मंत्री बने हैं, एनडीए की तरफ से हमको खुल के इस बात का मौका दिया गया है कि आप जहां जा रहे हैं वहां जो है लोगों का, लोगों को खुश कर दीजिए, वहां के मंत्रालय, अपने मंत्रालय के माध्यम से वहां के लोगों को तोहफा दीजिए। और उसके बाद जीतन राम मांझी इस बात का दावा करते हैं कि झारखंड में विधानसभा चुनाव होने वाला है, झारखंड अभी हम हाल ही में गए थे और वहां 425 करोड़ रुपया जो है हम देकर के आए हैं और इसमें एनडीए की बहुत बड़ी भागीदारी है, बहुत बड़ी भूमिका है। अब आप इस बात को समझिए कि Nitish Kumar को लेकर के जिस जीतन राम मांझी का दर्द झलकता है नरेंद्र Modi के प्रति, इसलिए ज्यादा वो कृतज्ञ महसूस करते हैं क्योंकि नरेंद्र Modi ने न सिर्फ उनके चुनाव प्रचार में आए बल्कि जीतन राम मांझी के लिए उन्होंने लोगों से अपील किया कि यहाँ जीतन राम मांझी नहीं बल्कि खुद नरेंद्र Modi चुनाव लड़ रहे हैं। उसके बाद जब मंत्रालय बंटवारे की बात आई, केंद्रीय मंत्रालय की पोर्टफोलियो दिया गया, तभी जीतन राम मांझी को नरेंद्र Modi ने अपने पसंदीदा मंत्रालय को दिया और जीतन राम मांझी शायद इन्हीं कारणों से नरेंद्र Modi के प्रति ज्यादा कृतज्ञ महसूस कर रहे हैं। उनके बेटे के मंत्रालयों की संख्या बढ़ जाना भी इस बात की ओर गवाही देता है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जीतन राम मांझी जो हैं वो कुछ ज्यादा खुश हैं और इसी बात को इसलिए बार-बार दोहरा रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी तक उनका ये संदेश पहुंचे कि जीतन राम मांझी बेहद खुश हैं। हमने देखा था पिछले दिनों कि कैसे चिराग पासवान कई मुद्दों पर केंद्र सरकार के विरोध में खड़े थे, लेकिन जीतन राम मांझी जो हैं वो हर मुद्दे पर लगभग केंद्र सरकार के साथ थे, जिसमें साथ नहीं हुए थे उन्होंने विरोध में एक शब्द नहीं बोला।
और इस कारण से हमको लगता है कि जीतन राम मांझी जो है वो भारतीय जनता पार्टी का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं, नरेंद्र Modi का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी अब आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं, जीतन राम मांझी के दिए गए द्वारा दिए गए इस बयान को लेकर के क्या सोचते हैं, Nitish Kumar के ऊपर जो जिस तरीके से उन्होंने फिर से हमला बोला है, एक बार फिर से अपना दर्द बयां किया है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।